नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, आज का जो ये वीडियो है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव आप लोगों के लिए होने वाला है। आप लोगों को पता है आज के दिन जो है SHARE MARKET के अंदर वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा बनी रही और जैसे ही RBI की मॉनेटरी कमेटी जो है उसका रिज़ल्ट आया, उसकी जो अनाउंसमेंट सामने आई, MARKET धड़ाम से यहाँ पे गिरा है। MARKET क्यों गिरा है, RBI की पॉलिसी में ऐसा क्या था कि MARKET गिरा, वो हम आप लोगों को बताने वाले हैं। इसके साथ ही साथ चार share के बारे में यहाँ पे पावर पैक इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। NHPC सभी की नज़रों में आजकल बना हुआ है, बहुत बड़ी खबर है यहाँ पे। IEX क्या सारा पैसा डुबा देगा, ये news आप लोगों को देने वाले हैं कि क्या यहाँ पे हो सकता है। साथ ही साथ SJVN और साथ में आथेर इंडस्ट्रीज़, ये SOLAR ENERGY में उतर चुके हैं, इनके ऊपर भी UPDATE आप लोगों को देने वाले हैं। तो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो ये रहेगा, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा। पॉइंट टू पॉइंट ज़रूर स्टडी इस वीडियो को कीजिएगा, रीड आउट कीजिएगा, सुनिएगा। और साथ ही साथ अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। इससे होगा क्या कि SHARE MARKET के लेटेस्ट वीडियोस जो है आप लोगों तक पहुंचते रहेंगे। और इस वीडियो को अगर आप लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें हमारी इस मेहनत को अप्रिशिएट करने के लिए। अब ये सेंसेक्स नीचे गिरा है, सेम परसेंटेज में निफ्टी भी नीचे गिरा है, इसके पीछे का रीज़न क्या है वो रीज़न हम आप लोगों को बताना चाहेंगे। आज थी मॉनेटरी कमेटी की मीटिंग, जिसके हेड कौन होते हैं, RBI के गवर्नर होते हैं भैया। और RBI के गवर्नर कौन है, शक्तिकांता दास जी हैं। डिसीजन यहाँ पे ये आया कि रेपो रेट जो है, रेपो रेट अनचेंज्ड रहा सिक्स्थ कंसेक्यूटिव टाइम के लिए। अब ये रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, इसके ऊपर हम डिस्कशन यहाँ पे नहीं करेंगे। लेमन लैंग्वेज में अगर बताऊँ, रेपो रेट जैसे अभी चल रहा है 6.5%, तो 6.5% का मतलब क्लियरली ये हो जाता है कि बैंक अगर आपको कोई भी लोन देगा तो 6.5% के ऊपर ही ये होगा। ये आप लोगों को समझना है, 6.5% के ऊपर ही होगा बिल्कुल, क्योंकि RBI डिसाइड कर रहा है कि 6.5% मिनिमम, उसके ऊपर रेपो रेट के ऊपर ही ये डिसीजन लिए जाते हैं। और इसीलिए बैंकों के लिए ये एक अच्छी चीज़ है कि पिछले 6 बार से जो है कंजिक्यूटिवली अगर देखा जाए तो मॉनेटरी कमेटी ने इसको अनचेंज्ड रखा है। और इसीलिए MARKET के जो सेंटीमेंट है थोड़ा सा डाउन में आए हैं कि भैया ऐसा नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे चेंज तो होना ही चाहिए था। तो अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि बैंकों के लिए ये अच्छी खबर थी, लेकिन अदर STOCKS में और MARKET ने इसको news को चीयर बिल्कुल भी नहीं किया है। लेकिन जो कहना है मॉनेटरी कमेटी का कि इसको अनचेंज क्यों रखा गया, उनका रीज़न है कि इन्फ्लेशन जो है अभी भी 4% से ज़्यादा है, रिटेल इन्फ्लेशन 4% से ज़्यादा है और इस वजह से उन्होंने इसको अनचेंज रखा है।
रिटेल इन्फ्लेशन अगर चार परसेंट से नीचे आती है तो उसके बाद वो कोई दूसरा डिसीजन यहाँ पे लेंगे। अगर आज की बात की जाए तो अच्छी खासी गिरावट जो है RBI के अनाउंसमेंट के बाद यहाँ पे आई है, चाहे निफ्टी हो चाहे सेंसेक्स हो। आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ, RBI के गवर्नर जो शक्तिकांत दास जी हैं उन्होंने एम्फेसाइज किया है कि ये एक डिसइन्फ्लेशनरी मेजर है, एक्टिवली डिसइन्फ्लेशनरी मॉनेटरी पॉलिसी का स्टैंड स्टैंड है ये हमारा, जो कि हमने ये लिया है। जो हमारा टारगेट है भैया सेंट्रल सेंट्रल बैंक का कि चार परसेंट का जो है इन्फ्लेशन को कम किया जाए यहाँ पे, तो इसके तहत उन्होंने ये डिसीजन यहाँ पे लिया है। अगर एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताऊं यहाँ पे मॉनेटरी कमेटी के अनाउंसमेंट के अलावा, वो ये है कि यस्टरडे बहुत ज़्यादा बिकवाली MARKET के अंदर हुई थी। MARKET के अंदर एफआईआई ने टोटल एक लाख सॉरी एक हज़ार छः सौ इक्यानवे करोड़ के शेयर जो हैं बेचे थे और तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए के शेयर्स जो हैं डीआईआई ने खरीदे थे। तो बहुत बड़ा डिफरेंस यहाँ पे बन के आ गया है। अगर आप टोटल यहाँ पे डिफरेंस को काउंट करेंगे तो लगभग ये बन के आ जाएगा, यहाँ पे 327 को माइनस करते हैं आप 1691 से, तो यहाँ पे ये आ जाएंगे लगभग 9886 और यहाँ पे आ जाएगा 3, मतलब एक हज़ार तीन सौ चौंसठ करोड़ रुपए के अप्रॉक्सीमेटली मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे बिकवाली हुई। अगर हम डीआईआई को यहाँ पे ऐड कर देते हैं, इस मतलब माइनस करते हैं हम एफआईआई की बिकवाली से डीआईआई की खरीदारी को, तो टोटल नेट नेट मतलब नेट बिकवाली यहाँ पे बहुत ज़्यादा हुई है, जिसके चलते आज MARKET के अंदर यहाँ पे प्रेशर देखने के लिए मिला और 6.5 परसेंट का यहाँ पे जो है रेपो रेट को अनचेंज रखा गया है। ये आज के डिसीजन की वजह से MARKET गिरा है। दूसरी चीज़, RBI के गवर्नर ने कहा है कि भैया PayTM के जो अगेंस्ट में, जो PayTM पेमेंट बैंक के अगेंस्ट में डिसीजन लिए गए वो कस्टमर्स के सेफ गार्ड में थे, ऐसा कहना है शक्तिकांता दास जी का, जिसके चलते अगेन आज SHARE MARKET में PayTM के शेयर्स के अंदर 10 परसेंट की लोअर सर्किट लग गई। जी हाँ दोस्तों, 10 परसेंट की लोअर सर्किट यहाँ PayTM के अंदर लगी और कोई रीज़न है नहीं। बहुत बड़ा यहाँ पे पहले ही अपडेट आ चुका था RBI का PayTM के ऊपर। यस्टरडे जो है 10 परसेंट का अपर सर्किट लगा था, लेकिन आज जैसे ही शक्तिकांता दास जी ने कहा यहाँ पे फिर से लोअर सर्किट देखने के लिए ये मिला है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आज पॉजिटिव में चल रहा था इस news के चलते काफ़ी अच्छा खासा, और आप लोगों को पता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है इंडिया का सेकंड नंबर का पीएसयू बन गया है, जिसका कि हाईएस्ट मार्केट कैपिटलाइजेशन। अब आते हैं दोस्तों SJVN पे, यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम एक सौ इक्यावन रुपये के करीब ये ट्रेड कर रहा है, 58 के पीई के करीब ये ट्रेड कर रहा है दोस्तों। एक साल में तीन सौ पैंसठ प्रतिशत के रिटर्न्स दिए हैं, यानी कि हाई पीई पे काम कर रहा है। अगर हम देखते हैं यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन तो लगभग साठ हज़ार करोड़ रुपए का जो है यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन की ये कंपनी है, अच्छा खासा बिजनेस कर रही है, डिविडेंड यील्ड भी अच्छी है। काफ़ी बार हम वीडियो इसके ऊपर बना चुके हैं। अब अपडेट मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो है 200 मेगावाट का एक प्रोजेक्ट बना रही है और कहाँ पे ये प्रोजेक्ट होगा? गुजरात के अंदर होगा। इसकी जो टोटल वैल्यू होगी वो है 1100 करोड़ रुपए की, 1100 करोड़ रुपए। बहुत बड़ी ये डील होती है। मैं कहूँगा इतनी बड़ी डील अगर किसी कंपनी को मिलती है तो उसको सातवें आसमान पे लेके जा सकती है, क्योंकि बिजनेस जो है बढ़ती है, ऑर्डर बुक बढ़ती है और सोलर बिजनेस में भी कंपनी जो है अब हाथ आजमाएगी। अगर देखा जाए तो अगले 18 महीने के तहत जो है इस काम को पूरा होना है और 25 सालों के लिए यहाँ पे ये डील साइन कर दी गई है। आगे बढ़ते हैं, NHPC के बारे में बताना चाहूँगा। 101 रुपये के करीब जो है दोस्तों ये शेयर ट्रेड कर रहा है। बहुत सारे लोगों का ये फेवरेट शेयर है। आज यहाँ पे थोड़ी सी बिकवाली देखने के लिए मिली। 1 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का मार्केट कैप है कंपनी का। प्राइस टू अर्निंग रेशियो मात्र 26 का चल रहा है। अगर यहाँ से ना 40 के पीई पे भी जाता है ये शेयर तो 160 रुपये के करीब आसानी से जा सकता है। लेकिन SHARE MARKET के अंदर आप लोगों को पता है वॉलेटिलिटी बनी रहती है और ये वीडियो जो है कोई बाय और सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, केवल आपके एजुकेशन के लिए, केवल आपको सिखाने के लिए ये वीडियो यहाँ पे बनाए जा रहे हैं। किसी भी शेयर को बाय और सेल करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर बात करें। NHPC देखेंगे दोस्तों एक साल के दौरान एक सौ बावन प्रतिशत के रिटर्न्स दिए हैं और यहाँ पे इसके क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट्स आने वाले हैं 12 फरवरी को, बहुत बड़ा ये दिन है, क्योंकि किसी भी शेयर की अगर अर्निंग अच्छी होती है ना तो उस शेयर के वारे न्यारे हो जाते हैं, उसके शेयर होल्डर के मज़े आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि अर्निंग बेस्ड जो भी शेयर ऊपर भागता है ना, अगर किसी की अर्निंग बढ़ रही है, उसका शेयर प्राइस भी बढ़ रहा है तो बिल्कुल भैया यहाँ पे तो अच्छा होना ही है। लेकिन अगर उसके शेयर अर्निंग पर शेयर नीचे आती है और शेयर उसका ऊपर भागता है तो ये हो गया इमोशनल। इमोशन के ऊपर आप खेल रहे हैं और इमोशनली अटैच होके शेयर को बाय नहीं करना है कि लोग खरीद रहे हैं तो हम भी खरीद देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। केवल अर्निंग जब बढ़ती है ना तो तभी जाके आप लोगों को वहाँ पे स्टडी उस शेयर को करना चाहिए बाय करने के लिए। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी। तो 12 फरवरी का दिन यहाँ पे जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है NHPC के लिए और NHPC के शेयर होल्डर के लिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आथेर इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के बारे में इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को देना चाहूँगा। आथेर इंडस्ट्रीज़ के बारे में बताऊँ तो एट हंड्रेड सिक्सटी नाइन रुपीज़ के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा है। ऑल टाइम हाई एक हज़ार एक सौ पैंसठ का इसने बनाया है। ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का मार्केट कैप है। ये कंपनी जो है केमिकल्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है, लेकिन ये कंपनी भी जो है अब SOLAR PROJECT में उतर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, SOLAR PROJECT में उतर चुकी है आथेर इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड। पहले ही एक मल्टीबैगर शेयर है, आईपीओ आया था, आईपीओ से ऊपर इसने बहुत अच्छे खासे रिटर्न्स भी दे दिए हैं। आप लोग देखेंगे यहाँ पे कंपनी का आर ओ सी है अठारह प्रतिशत का, रिटर्न ऑन इक्विटी है पंद्रह प्रतिशत का। एक हज़ार दो सौ ग्यारह का हाई बनाया और सात सौ अठहत्तर का लो बनाया इसने 52 वीक में, और अभी आठ सौ सत्तर अस्सी रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा खासा शेयर है जिसके अंदर आप लोग देखेंगे डेट मात्र सत्रह करोड़ रुपए का, तो डेट भी कंपनी ने काफ़ी कम किया है।
15 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट ये गुजरात के अंदर लगाएंगे, बहुत बड़ी बात है। अगर कंपनियां देखो वर्सेटाइल बन रही हैं, सोलर ENERGY में जा रही हैं, Green ENERGY में जा रही हैं, तो अपने आप में एक पॉजिटिव इंडिकेटर है किसी भी कंपनी के लिए। इससे पहले मैं दोस्तों अगर बात करूं तो 16 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट ये पहले ही कमीशन कर चुके हैं, बहुत बड़ी बात है। और अगेन अब 15 मेगावाट का पावर प्लांट ये जो है काम में लाने वाला है, काम यहाँ पे करने वाला है। अगेन ये गुजरात के अंदर ही ये चीज़ जो है होने वाली है, गुजरात के अंदर ये प्लांट जो है लगने वाला, बहुत बड़ी बात है। आथेर इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड अगेन एक multibagger share अच्छे खासे वैल्यूएशन पे मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं, जो सबसे खास news आज होने वाली है IEX। अब दोस्तों इंडियन ENERGY एक्सचेंज इस share की फुल फॉर्म है, इस कंपनी का नाम है। जैसे कि आप लोगों को इसके नाम से ही पता लग रहा है, इंडियन ENERGY एक्सचेंज, जहाँ पे ENERGY का एक्सचेंज है वो ये कंपनी है। एक सौ चौवालीस रुपये के करीब ट्रेड कर रही है। अगर देखेंगे दो बार इस लेवल पे आ चुके हैं एक सौ साठ सत्तर के करीब, दोनों बार वहाँ से गिरी है। गिरी क्यों है? यहाँ पे भी RBI की news आई, यहाँ पे भी सॉरी यहाँ पे भी जो है news आई गवर्नमेंट की, RBI की नहीं गवर्नमेंट की। अब गवर्नमेंट की news की वजह से क्यों ये share गिर रहा है वो आपको बताऊंगा, लेकिन देखेंगे ऑल टाइम हाई दो सौ पचानवे रुपये का इसने बनाया और वहाँ से ये share गिरता चला गया। ऐसा क्यों गिर रहा है आज की डेट में देखेंगे दोस्तों आप तो ENERGY एक्सचेंज लिमिटेड की जो है मोनोपोली है MARKET के अंदर, क्योंकि जो भी ENERGY से रिलेटेड ट्रेडिंग होती है वो इसके प्लेटफॉर्म पे होती है और प्राइस ड्राइव भी मैक्सिमम इसी के प्लेटफॉर्म पे होता है। जी हाँ दोस्तों, प्राइस डिस्कवरी भी इसी के प्लेटफॉर्म पे की जाती है मैक्सिमम, क्योंकि मैक्सिमम कस्टमर्स जो हैं इसके हैं। लेकिन आज की डेट में मैं अगर आप लोगों को बताऊं तो MARKET में तीन बड़े प्लेयर हैं। एक है इंडियन ENERGY एक्सचेंज, दूसरा है power exchange of India limited और तीसरा है हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज। अब दोस्तों ये तीनों के तीनों एक्सचेंज जो हैं क्या होगा, क्यों गिर रहा है IEX? ऐसा कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट एक ऐसा प्लेटफॉर्म लाना चाह रही है जहां पे इन तीनों के अंदर होने वाली जो ट्रेडिंग है वो एक ही प्लेटफॉर्म के अंदर होगी और यहां पे प्राइस डिस्कवरी की जाएगी। गवर्नमेंट ने जो है दोस्तों CERC यानी कि सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी अथॉरिटी को ये काम दिया है कि इसको MARKET कपलिंग कीजिए। अब MARKET कपलिंग मैं आप लोगों को बताऊं, MARKET कपलिंग सेम वही है कि एक जगह पे एक एक्सचेंज के ऊपर जो है क्या किया जाएगा, प्राइस डिस्कवरी किया जाएगा ENERGY का, और उसके बाद जो है वो रेट MARKET में आएगा। इससे पहले क्या हो रहा था, तीनों जो एक्सचेंज है तीनों अलग-अलग जो है वहाँ पे MARKET में इनकी प्राइस डिस्कवरी होती थी। मैक्सिमम जो कस्टमर है IEX के, इसलिए IEX को फ़ायदा हो रहा था और इस news के चलते जो है IEX के share के अंदर काफ़ी गिरावट देखने के लिए मिली है। लेकिन अभी ये पायलट प्रोजेक्ट चलेगा। जी हाँ, पायलट प्रोजेक्ट चलेगा, यानी कि ENERGY की जो डिस्कवरी है, प्राइसिंग है, वो पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे देखी जाएगी। गवर्नमेंट देखेगी कि क्या ऐसा काम हो पाएगा, क्योंकि इस news के आते ही बहुत सारे जो इसके स्टेक होल्डर्स थे उन्होंने काफ़ी प्रतिरोध इसका किया था, इसका थोड़ा सा मतलब पीछे भी खिसक गया, ये जो चीज़ होनी है पायलट प्रोजेक्ट पहले ही होना था, लेकिन इस गतिरोध की वजह से जो है अब ये हो रहा है। लेकिन अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है तो IEX के शेयर के अंदर बहुत ज़बरदस्त गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। लेकिन अभी ये पायलट प्रोजेक्ट होगा, अगर ये सक्सेसफुल नहीं हुआ तो IEX के लिए फिर से फ़ायदे वाली बात रहेगी। यानी कि अभी दो धारी तलवार यहाँ पे ये चीज़ बनी हुई है कि प्रोजेक्ट जो है सक्सेसफुल होता है कि नहीं मार्केट कपलिंग का। तो अगर कपलिंग प्रोसेस यहाँ पे हो गई सक्सेसफुली उस पर तो IEX को झटका यहाँ पे लगेगा। मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर ये सारी चीज़ें हैं और CERC ये काम जो है करेगी। तो करंट स्टेटस अगर देखेंगे तो IEX का MARKET के अंदर 94% जो है स्पॉट मार्केट ट्रांजैक्शन इसी के अंदर होते हैं। तो आप लोग सोच लीजिए बहुत बड़ी मोनोपोली IEX की है आज की डेट में। तो अगर आप इसके शेयर होल्डर स्टेक होल्डर हैं, यहाँ पे इंटरेस्ट लगा रहे हैं, तो ये सब चीज़ें भी आप लोगों को ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए। और साथ ही साथ दोस्तों डिस्क्रिप्शन में UPSTOX और उसके साथ Angel One, इन दोनों के लिंक दिए गए हैं। इन दोनों के लिंक पे आप क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और एंजॉय कीजिए Angel One and Upstox की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।